खबरों के निश्पक्ष विस्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट मई में ED दफ्तर पहुच गए है जहां उनसे यस बैंक से सम्मंदित मनी लॉंडरिंग मामले में पूस्ताच होगी आपको बता दे क्यानिल अमानी की मनी लॉंडरिंग मामले में जबकी तीन दूसरे अद्योग समूहों के प्रमुकों को NPA यानी की खराब करश के मामले में आज ED दफ्तर में पेश होने के लिए का गया था इससे पहले ज़ारी समन के मताबिक आमानी को बीते सोंबार को व्यक्तिकत तोर पर पेश होना था लेकिन उन्होंने नीजी कारणों का हवाला देती हुए इससे छूत मांगी थी जानकारी देदे के अनेल अमानी की कम्पनियों द्वारा यस बैंक से लिए गए करज में 12,800 करोड रुपए NPA हो गए है वह यह से पहले ED ने यस बैंक के प्रवरतक राणा कपूर और दूसरे उद्योग समोहों के खिलाफ समन जारी किया था तो यस बैंक मामले पर अनेल अमबानी से पुस्ताच ED दफ्तर पहुचे हैं अनेल अमबानी आज पुस्ताच होनी है अनेल अमबानी से इस पूरे मामले खुले कर ED दफ्तर पहुचे हैं अनेल अमबानी आज अनेल अमबानी से ED दफ्तर में पुस्ताच होगी खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकल नेवर मिस एनी अपडेट